नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका क्वालिटी मंत्रा में दोस्तो पिछले कुछ दिनों से मैं एक फेसोच को ट्राई कर रहा था जो कि है पॉंड्स का प्यॉर डीटॉक्स फेसोच ये फेसोच मेंली बनाया गया है स्किन में से प्लूशन पाटिकल्स को रमूव करने के लिए अब दोस्तो मैंने इस फेसोच को टैग दिया है ट्रैवलर्स फेसोच का क्योंकि जब भी हम कहीं बाहर जाते हैं तो हमारी स्किन पे डर्ट पाटिकल्स प्लूशन पाटिकल्स इंप्यॉरिटीज अक्सेसिव ओल्स ये सब आ जाते हैं तो ये फेसोच इन सारे चीजों को स्किन से रमूव कर देता है अब दोस्तो इस फेसोच का रियल एफेक्ट कैसा रहता है उसका आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा साथ ही आपको ये भी पता चलेगा कि कि स्किन टाइप के लिए इस फेसोच को बनाया गया है और क्या हमें इस फेसोच को खरीदना चाहिए या फिर नहीं तो चलिए दोस्तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस रिव्यू को तो ये पॉंट्स का फेसोच आता है इस प्लास्टिक की ट्यूब शेप पैकजिंग में और इसकी पैकजिंग के ऊपर आपको इसकी सारी टेल्स लिस्ट की हुई मिल जाएगी तो यहां से आप चेक कर सकते हैं किस तरह से इस फेसोच को यूज करना है क्या क्या इंग्रीडियंट्स इसमें यूज किये गए हैं इसका प्राइस क्या है और इसकी अक्सपैरी डेट कब की है अब दोस्तो मैंने इस फेसोच को टैग दिया है ट्रैवलर्स फेसोच का क्योंकि दोस्तों इन ट्रैवलिंग ये फेसोश आपके बहुत काम आने वाल है जैसी हम बाहर जाते हैं तो हमारी स्किन पे प्लुशन बाटिकल्स, दर्ट पाटिकल्स, इंप्योर्टीज और अक्सेसिव ओयल्स आ जाते हैं जिसके कारण हमारी फेस स्किन काफी डल लगती है और इस फेसोश में इन्होंने एक्टिवेटेड चारकूल का यूज किया है तो फेस में आपके जो भी इंप्योर्टीज लगी होगी उन सबको ये काफी अच्छे से कलीन कर देगा और आपके फेस को एक फ्रेश सी तासगी बरी लुक दे देगा तो इसलिए आप कहीं भी करने हो उसके इसमें ये फेसोश आपके बहुत काम आने वाल है अब दोस्तो अगली चीज जो मेरे को इस फेसोश की अच्छी लगी है कि ये एक पैराबिन फ्री फेसोश है जिसकी वज़ाए से इस फेसोश से हमें साइड फेक्स मिलने के चांसिस बहुत जादा कम हो जाती तो काफी रिफ्रेशिंग और सूथिंग सी फेसोश में डाली गई है और दोस्तो अगर आप इस फेसोश को यूज कर रहे हैं तो मेरी ड्वाइस है कि आप इसकी थोड़ी सी कौनिटी ही यूज कीजिए यूजिकि जोस्तो इससे काफी जादा फॉर्म बन जाती है जो कि आ आपको एक अडवांटेज यह भी मिल जाता है क्योंकि इस फेसोश की थोड़ी सी कौनिटी ही आपको यूज करनी है तो यह फेसोश आपके काफी लमा टाइम चल जाएगा अब दोस्तो आते हैं उन चीजों पर जो मेरे को इस फेसोश की अच्छी नहीं लगी है तो इसमें पहले चीज़ है कि इसके ingredients में आप देखोगे यहां से कम से कम 5-6 acids का यूज कर रखा है जिससे क्या होता है कि जैसे आप इस फेसोश को यूज करते हैं तो उसके बाद आपकी skin में थोड़ी dryness आ जाती है मतलब इस skin में से moisture को सोक लेता है तो अगर आपकी dry skin है न उसके इस इस face wash का effect आपके लिए अच्छा नहीं रहने वाला लेकिन अगर आपकी early skin है उसके में इस face wash का effect आपको काफी जादा अच्छा लगने वाला है क्योंकि दोस्तों यह dirt particles को तो face share move करेगा ही साथ ही साथ जो excessive oils लगे होंगे उसको भी face share move कर देता है दोस्तों एक चीज और मेर यह dark sports को fade करने के लिए कोई face wash ढूंड रहे हो तो उस case में यह face wash आपको नराज करने वाला है वोगि दोस्तों इस face wash को बनाया गया है जो normal pollution particles square लगे होते हैं वो remove हो जाए अगर आप ज़्यादा advanced effect चाते हो तो वो आपको इस face wash से नहीं मिलेगा दोस्तों अगर मैं इस face wash को overall rating दूँ तो मैं इसको 5 में से 4 star दूँगा जो कि मेरे इसाब से काफी अच्छी rating है और अगर आप Delhi उसके लिए कोई face wash ढूंड रहे हो तो आपको एक face wash चाहिए तो उस case में यह face wash आपके लिए बहुत अची option रहने वाला है चली जोस्तों देखते हैं इसके price को तो यह अल को खरी सकते हैं दोस्तों अमीद करता हूँ कि वीडियो आपके लिए helpful रहे होगी अगर आपको वीडियो थोड़ी से भी अच्छी लगी है तो इसको like करना चली दोस्तों फिर मिलेंगे एक और नए product review के साथ तब तब के लिए जय हिंद